इसके अंदर बड़ा कुछ लिखा हुआ है पढ़ता है इसमें कोई नहीं है इसको इसलिए हम जैसे आई है वैसे कि वैसे इसको यह रख देते हैं हेलो दोस्तों क्या हाल है आप सबके मैं आज लाया हूँ आपके लिए माइक कॉलर माइक की अनबॉक्सिंग आज मैं गया था चांदनी चौप वहां से मैंने कुछ दो तीन चीजें खरीदी है वैसे मैं अपने व्लॉग में वह सारी डिटेल्स डाल दूँगा व्लॉग आज रात को एडिट होगा कल पोस्त करूँगा पर उससे पहले शॉट में आपको एक कॉलर माइक का रिव्यू द साथ में इसका एडॉप्टर है तो इसको आएए अन्बॉक्स करते हैं तो देखते हैं क्या मिला इसके अंदर बिसिकली वायर का मैं यूज कर रहा हूं माइक अभी बट मेरे को वायर में कभी कमार कुछ ऐसी दिक्तत आती है कि मुझे वायरलेस की नीड होती है बट मैं चा इसके अंदर क्या है एक तो इसके अंदर ये माइक है बहुत प्यारा माइक है देखने में तो प्यारा है इसके अंदर ही फोम लगी हुई है ये इसके अंदर कॉलर का बटम लगा हुए है और ये इसके चार्जिंग पॉर्ट है इसको आप चार्ज कर सकते हूं दूसरा इस इस तरीके का जो हम मोबाइल के पीछे लगा सकते हैं दिया हुआ है अगर किसी का आइफोन है आइफोन में यूज करना हो तो उसके लिए ये दूसरा पोर्ट है जैक है इसके पीछे ये वाला इसके अंदर लग जाए इस तरीके है ये ये आइफोन में लग जया और ये इसेज कर लेंग एसके अदर यह दो है फ़ोर जैसे आई है वैसे के वैसे के वैसे इस साथ में इसके अंदर है एक बहुत प्यारी टिपी में ऐसोगा चोटी सी साथ शोबिड इसके बहुत कम लोग यूज करते हैं कि हर किसी के बास मोबाईल city उसकी वीर तो जो तो मैंने यह पहली बार किसी प्रड़क्त की हैं वो सकता है आपको बतन ना भी आए तो कुछ बात नी कमेंट में बता देना और अगर आ जाती है तो लाइट को सब्सक्राइब पर ही दीजेगा तो वीडियो मैं यहीं खतम करता हूँ कल आते हैं व्लॉग में और एक की दोर लाया हूँ वो आपको दिखाई देता हूँ अभी जाते जाते यह देखे यह एक लाइट है चारजर से चार्ज होती है बैटरी इसमें लगी हुई है और इस तरीके से चलाओ तो यह ऐसे चलती ह जाएट किसी व्लॉगिंग करते वक्त शायद कहीं काम आजाए केक की वीडियो बनाते वक्त बड़िया लगी चीज इसलिए मैं ले आया ओके जी बाई-बाई